चलो बच्चों, तो आज हम लोग HINDI में चैप्टर नंबर 15 शुरू करें, जिसका नाम है DAJYU, जिनके लेखक हैं शेखर जोशी। ये जो कहानी है ना, DAJYU कहानी, वो एक छोटी सी कहानी लेकिन बहुत अच्छी तरह से लिखी गई है कि जिनमें टॉपिक बाल श्रमिक बच्चों का दिया हुआ है। बाल श्रमिक मतलब वो कहलाते हैं कि जो छोटे बच्चे कि जो कोई भी मजबूरी की वजह से अपनी पढ़ाई लिखाई वगैरह सब छोड़कर कोई ना कोई काम में लग जाते हैं, छोटी एज में ही कोई ना कोई काम में लग जाते हैं। और उनका मन कैसा होता है, उनके मन की फीलिंग्स कैसी होती है, वो इस चैप्टर में, ये DAJYU नाम के चैप्टर में बहुत अच्छी तरह से समझाया हुआ है। DAJYU, DAJYU किसे कहते हैं पता है? हमारे इंडिया में नॉर्थन साइड में जो क्या कहते हैं कश्मीर, श्रीनगर, हिमालय जैसे जो पहाड़ हैं, बराबर, वहाँ के साइड में पहाड़ी एरियाओं में, पहाड़ के एरियाओं में रहने वाले जो लोग हैं ना, वहाँ की ये लोकल लैंग्वेज का वर्ड है DAJYU। DAJYU का मतलब होता है बड़ा भाई, ठीक है ना। घर में बड़े भाई को DAJYU कहते हैं, ठीक है। वो जो पहाड़ी इलाका हमारा है, हमारे भारत का पहाड़ी इलाका नॉर्थन साइड में, वहाँ पे DAJYU कहा जाता है बड़े भाई को। तो देखो इस चैप्टर में ये नाम क्यों दिया हुआ है, वो ये चैप्टर हम लोग समझकर फिर पता चलेगा। तो इसमें कहते हैं इनके मेन कैरेक्टर हैं एक जगदीश बाबू। जगदीश बाबू वो जो पर्सन है ना, वो कोई दूसरे शहर से इस शहर में जो है वो अपनी नौकरी के लिए आए हुए हैं। और शहर में नए नए, शहर में नए नए हो ना, तो क्या होता है पता है कि आसपास कोई भी इंसान हमें पहचानता नहीं है, किसी के भी साथ हमारी पहचान नहीं होती, तो हर कोई इंसान अन-, अनजाना लगता है। इतने बड़े शहर, इतने भीड़ भाड़ वाले शहर में भी अकेलापन महसूस होता है, क्योंकि आप नए हो ना, शहर में किसी के साथ कोई पहचान ही नहीं है, बातचीत किससे करोगे। तो जगदीश बाबू भी वैसे ही कि हाँ यहाँ पर जो है वो क्या कहते हैं कि कोई था नहीं पहचान वाला, इस शहर में जो है वो अकेले आए हैं ये जगदीश बाबू। तो अपने काम के सिलसिले में नौकरी पे जाने से पहले एक छोटे से कैफ़े में गए। कैफ़े में जो चाय की दुकान, उस शहर का जो है वो चौक था, शहर का जो मेन सेंटर था, वहाँ पर एक छोटा सा जो है वो ये कैफ़े का बोर्ड लगा हुआ था। जगदीश बाबू वहाँ पे गए और वहाँ पे उसने एक छोटे लड़के मदन को देखा। मदन, मदन नाम का लड़का जो दिखने में एकदम गोरा चिट्टा उसका रंग था। वो पहाड़ी एरिया में रहता है ना, तो उनकी आइज़ कैसी होती है, ब्राउन कलर की, तो ऐसी नीली शफाक आंखें, ब्राउन कलर की चमकदार जो है वो उसकी आंखें थी, सुनहरे बाल थे। और जो वो उस कैफ़े में काम कर रहा था तो इतनी मस्ती से, इतनी फुर्ती से काम कर रहा था कि बस वो देखते ही रह जाए कोई भी उसे। और उसकी आंखें देखकर, उसका चेहरा देखकर लग रहा था कि इसकी उम्र भी कोई 9-10 साल से ज़्यादा नहीं होगी।
बरोबर। जगदीश बाबू वो कैफ़े में गए तो वो जो मदन था ना, वो मदन फटाफट उस कैफ़े में काम कर रहा था। एक टेबल पर से प्लेट उठा रहा था, फिर वो दूसरे टेबल पे रख रहा था, फिर वहाँ से उठाकर दूसरे काम में था। मतलब समझो कि भाई इतनी फटाफट वो काम कर रहा था कि वो जगदीश बाबू बस उसे देखते ही रह गए। जगदीश बाबू वहाँ पर आकर जो है वो चुपचाप बैठे, कैसे अपने टेबल पर बैठे कि हाँ भाई कोई ऑर्डर लेने आएगा, और ऑर्डर लेने कौन आया, तो ये मदन ही आया था। ये छोटा लड़का ही वहाँ पर ऑर्डर लेने के लिए आया जगदीश बाबू। वहाँ पर जैसे ही पहुँचा, अब पहचान तो दोनों की नहीं थी ना, दोनों एक दूसरे के लिए अनजान थे। तो दोनों ने पहले एक दूसरे को स्माइल दी। कैसे हम लोग हम लोग भी कोई होटल पे जाते हैं तो कोई अगर वेटर आपका ऑर्डर लेने के लिए आए तो पहले एक स्माइल तो करते हैं ना उसके सामने। तो वैसे ही जगदीश बाबू ने भी जो है वो ये स्माइल की और उसके सामने उस लड़के मदन ने भी छोटी सी जो है वो स्माइल कर दी, बरोबर। और क्या कहते हैं कि उस मदन ने कुछ कहा नहीं, लेकिन उसके चेहरे का एक्सप्रेशन ही बता रहा था कि भाई बताओ क्या ऑर्डर देना है। और क्या कह सकते हैं कि जगदीश बाबू ने सिर्फ ऑर्डर दिया कि एक सिंगल चाय लेके आओ। तो वो मदन फिर से मुस्कुरा कर जो है वो चला गया, है कि नहीं। उसकी स्माइल, उसकी मुस्कुराहट भी इतनी अच्छी थी कि भाई वो जगदीश बाबू बस उसे ही जो है वो ये देखते रह गए। अब वहाँ पर वो तो वैसे ही अकेले थे और इस अकेलेपन में कोई भी ज़रा सी स्माइल भी दे दे ना तो एक अपनापन लगता है। आप लोग कभी महसूस करना, अभी शायद आप लोगों को ये फील ना होता हो, लेकिन फ्यूचर में आपको पता चलेगा कि कभी आप कोई दूसरे शहर जा रहे हो अकेले, कोई काम की वजह से कुछ भी, तो वहाँ अकेला लगता है, इतनी भीड़ भाड़ फिर भी अकेलापन महसूस होता है, क्योंकि कोई बात करने वाला ही नहीं है ना, कोई पहचान वाला ही नहीं है। और ऐसे में कोई आपके आसपास बैठा हुआ, आपके साथ चल रहा, आप कोई होटल में जा रहे हो, वहाँ पर कोई भी एक पर्सन भी आपके सामने अगर स्माइल कर दे ना, तो आपका माइंड में उसकी याद रह जाती है कि यार उस पर्सन ने मुझे स्माइल दी थी, वहाँ मैं अकेला था ना तो वो पर्सन मेरे साथ बात कर रहा था, उसने मुझे स्माइल दी थी, है कि नहीं। वो माइंड में बिल्कुल बस जाता है। और वैसे ही यहाँ पर ये जगदीश बाबू भी वैसे ही, वो अपने घर को याद कर रहे थे, ठीक है, वहाँ बैठे बैठे, और इन सामने इस मदन ने स्माइल दी तो उसके मन में वो बस गया लड़का। अब वो अपने शहर को, अपनी सब बातों को याद कर रहे थे, कुछ सोच ही रहे थे जगदीश बाबू। इतने में तो वो मदन जो है वो दौड़ता हुआ वहाँ पे लेके भी आया, चाय भी उसके लेके आया कि भाई चाय साहब, ठीक है ना। वो मदन जगदीश बाबू के सामने चाय लेकर हाजिर हो गया कि लो भाई चाय साहब। जगदीश बाबू ने क्या कह सकते हैं कि उस मदन को फिर से देखा, उसके चेहरे पर फिर से मुस्कान, तो क्या कह सकते हैं थोड़ी सी बातचीत शुरू कर दी उसने। जगदीश बाबू ने मदन के साथ बात शुरू कर दी। उसने कहा कि भाई तुम्हारा नाम तो बताओ क्या है। मैंने बताया जगदीश बाबू को थोड़ी पता था कि उसका नाम क्या है। जगदीश बाबू ने पूछा कि भाई तुम्हारा नाम क्या है। उस लड़के ने जवाब दिया मदन।
तो जगदीश बाबू ने फिर पूछा कि चलो मदन कहाँ के रहने वाले हो तुम? तो उसने जवाब दिया कि यहीं पहाड़ों में रहता हूँ मैं। तो जगदीश बाबू ने कहा कि यहाँ पहाड़ तो बहुत सारे हैं, आबू, दार्जिलिंग, मसूरी, शिमला, अल्मोड़ा, इतने सारे शहर हैं, इतने सारे गांव हैं, कि तुम किस गांव में रहते हो, कौन से पहाड़ में रहते हो? तो अब जो है वो क्या कह सकते हैं कि वो मदन भी थोड़ा सा घबरा रहा था, वो सभी पहाड़ों का नाम याद कर रहा है। छोटा बच्चा था, शायद उसे इतने सारे नाम पता भी ना हो कि भाई इतने सारे पहाड़ हैं सच में यहाँ पर, छोटे से बच्चे को कहाँ पता। तो उसने जो है वो फिर भी मुस्कुरा कर जवाब दिया कि यहाँ अल्मोड़ा में रहता हूँ, अल्मोड़ा नाम का गांव है भाई, वहाँ पे रहता हूँ साहब। तो उस वहाँ पे उसने फिर से पूछा जगदीश बाबू ने कि अल्मोड़ा गांव नहीं, अल्मोड़ा ज़िला है भाई, बताओ उसमें कौन से गांव में रहते हो? कि भाई अल्मोड़ा तो बहुत बड़ा ज़िला है, कि वहाँ कौन से गांव में रहते हो? जगदीश बाबू ने फिर से पूछा। तो अब वो मदन थोड़ा सा घबरा भी रहा था कि यार कोई अनजान इंसान इतने सारे सवाल पूछ रहा है, है ना। मदन के साइड भी तो आप लोग सोचो, वैसे तो जगदीश बाबू भी अकेला था, उसे कोई क्या कह सकते कोई बात करने के लिए था नहीं, इसलिए इससे बात कर रहा था। लेकिन मदन, उसे तो थोड़ा डर लग रहा था ना कि अरे अनजान कोई आ चुका है और मुझे इतने सारे सवाल पूछ रहा है, बराबर। तो फिर भी उसने डरते हुए जो है वो ये जवाब दिया कि भाई उस अल्मोड़ा से पंद्रह बीस मील दूर छोटा सा गांव है वहाँ पर। तो जगदीश बाबू ने कहा कि हाँ चलो अच्छी बात है, लेकिन उस गांव का नाम तो बताओ कि अल्मोड़ा से बीस मील दूर कोई गांव है तो उस कौन से गांव में? तो थोड़ा सा घबराते हुए उस मदन ने जवाब दिया कि डोटियालगो, डोटियालगो नाम का गांव है, वहाँ पर रहता हूँ। अब जगदीश बाबू ने जैसे ही इस गांव का नाम सुना ना, डोटियालगो गांव, तो उसके चेहरे पर भी जो है वो क्या कह सकते हैं एक बड़ी सी मुस्कान आ गई। जगदीश बाबू के चेहरे पर भी बड़ी सी स्माइल आ गई। उसने उसी वक्त कहा कि अरे तुम क्या बात कर रहे हो भाई, मैं भी तो पास वाले ही गांव में रहता हूँ भाई, हम दोनों तो पड़ोसी हो गए, बराबर। जगदीश बाबू ने हंसते हुए क्या कहा कि हम दोनों तो पड़ोसी हो गए। अब ये सुनकर उस मदन के चेहरे पर उससे भी बड़ी स्माइल आ गई। अब वो जगदीश बाबू तो पहले ही अकेले थे, मदन के साथ उसने बातचीत की तो पता चला कि ये तो हमारे पड़ोसी गांव का ही है। और मदन, तो मदन के चेहरे पर भी तो स्माइल आ गई ना। वो तो नौ दस साल का छोटा सा लड़का था, उसके साथ तो कोई भी प्यार से बात करे उसे और क्या चाहिए, उस प्यार के अलावा उसे और क्या चाहिए था। मदन तो इतना खुश हो गया कि ऐसे लग रहा था कि उसके हाथ से तो अभी ट्रे गिर जाएगी, बरोबर। वो सडनली उस मदन के माइंड में जैसे जो है वो अपने गांव, अपने गांव की सब बातें जो है वो याद आने लगी। अब यहाँ सिचुएशन यहाँ पर ऐसी क्रिएट हो चुकी है कि वैसे जगदीश बाबू भी इस शहर में अकेले हैं, उनका कोई भी रिश्तेदार नहीं है, वो अकेले ही हैं जो उस मदन से बात कर रहे थे। और मदन बेचारा नौ दस साल का छोटा लड़का, वो भी इस शहर में अकेला है, जो अपने गांव से दूर यहाँ पर जॉब कर रहा है, एक कैफ़े में जॉब कर रहा है छोटा लड़का, वो भी तो इस गांव में अकेला रहता है ना।
बरोबर ना। और जब उस छोटे बच्चे के सामने कोई ऐसा कह दे कि भाई मैं तो तुम्हारा पड़ोसी हूँ, तुम्हारे पड़ोस के गांव में ही तो रहता हूँ मैं, तो उस बच्चे के मन में अपने गांव की यादें नहीं आ जाएगी, है कि नहीं। वो छोटा मदन वो जगदीश बाबू को अपना रिश्तेदारी समझने लगा, है कि नहीं। आपके माइंड में भी ऐसा होता है, होता ही है कि कोई अनजाना अगर आ जाए ना, आप लोग कहीं बाहर घूमने जाओ, ये भी फीलिंग आपको समझा रहा हूँ कि आप कहीं बाहर घूमने जाओ, आप जो भी शहर में रहते हो, कि जैसे मैं सूरत शहर में रहता हूँ और मैं कहीं बाहर घूमने जाऊँ ना, और वहाँ पर कोई दूसरे शहर में एकदम दूर कहीं पर, भले कोई जो है वो कश्मीर जैसे शहरों में इतनी दूर, और वहाँ पे अगर कोई पर्सन मुझे मिल जाए और ऐसा कह दे कि यार मैं भी सूरत का रहने वाला हूँ, तो ऐसा लगता है कि जैसे हम दोनों तो भाई भाई हैं, है कि नहीं। एक रिश्तेदारी बन जाती है वहाँ पर। भले सूरत सिटी में ही सालों तक किसी से मिले नहीं, एक दूसरे को देखा भी नहीं होगा, लेकिन इतनी दूर दूसरे शहरों में अगर कोई कह दे ना कि यार हम दोनों तो एक ही शहर में रहते हैं, तो उसके साथ तो एक अलग रिश्ता बन जाता है। हम बड़ों के मन में ऐसी फीलिंग आ जाती है तो सोचो आप उस छोटे बच्चे के मन में ये फीलिंग नहीं आती होगी। छोटा बच्चा मदन वो तो खुश हो गया कि यार ये तो मेरे पड़ोसी गांव का है, भाई ये तो मेरे रिश्तेदार जैसा हो गया, क्या ना, ये तो अपना है। उसे अपना गांव याद आ रहा था और उसके मन में जब रिश्तेदारी आ रही थी तो वो सोच रहा था कि यार ये किसकी तरह है, कौन हो सकता है ये मेरे गांव। वो सोच रहा था कि ये ईजा, ईजा मतलब कि भाई माँ कहते हैं, वो पहाड़ी लैंग्वेज है, तो भाई ये मेरे माँ की तरह है, नहीं नहीं माँ तो नहीं हो सकती। कहते बाबा मतलब फादर की तरह, नहीं नहीं भाई इतनी बड़ी उम्र भी इसकी नहीं है। भाई दीदी की तरह, बिल्कुल नहीं। भूली की तरह, भूली मतलब छोटी बहन कहते हैं, भूली कहते हैं, तो कहते हैं छोटी बहन की तरह, नहीं ये भी पॉसिबल ही नहीं है। तो कहते हैं दाजू की तरह, दाजू मतलब बड़ा भाई, तो हाँ ये तो मेरे दाजू की तरह है। वो छोटा बच्चा मदन वो अपने माइंड में पूरी बात घुमा गया कि ये किसकी तरह लग रहा है, भाई ये तो मेरे दाजू की तरह लग रहा है, मेरे बड़े भाई की तरह है। मदन ने उसी वक्त, उसी वक्त उस जगदीश बाबू को अपना दाजू मान लिया, मनी मन अपना दाजू उसे मान लिया, दाजू मतलब बड़ा भाई मान लिया, ठीक है। तो एक रिश्ता सा बन गया ना उस मदन के मन में, तो उस जगदीश बाबू के लिए एक रिश्ता बन गया दाजू। और दो चार महीनों में अब जगदीश बाबू भी अकेले थे, वो रोज़ सुबह वहाँ पर चाय पीने के लिए आते और उसे सर्व कौन करता, तो यही मदन। तो मदन रोज़ उस जगदीश बाबू से मिलता और धीरे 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 रोज़ अगर उससे मिलो तो फिर तो एक, एक अलग ही रिश्ता बन जाता है। और यहाँ मदन के मन में उस जगदीश बाबू के लिए दाजू का रिश्ता बन गया, उसने जगदीश बाबू को अपना बड़ा भाई मान लिया, दाजू मान लिया।
फिर तो वो क्या कहते हैं, जो अजनबीपन था ना कि पहले पहले अकेला लग रहा था कि ये पता नहीं कौन है, वो पता नहीं कौन है, बात करने में शर्म लगती थी, अब तो वो सब ख़त्म। फिर तो मदन और जगदीश बाबू के बीच में ये सब चीज़ें ख़त्म हो गई। जैसे ही जगदीश बाबू उस कैफ़े में आते और टेबल पर बैठते ना, तो मदन दौड़ता हुआ वहाँ पे आ जाता, अपने बड़े भाई की सेवा कैसे करते हैं, ठीक है ना। तो मदन बेचारा अकेला इस शहर में था और उसे अपना बड़ा भाई मिल गया, कोई भी रूप में मिले ना, कोई भी रूप में उसे अपना बड़ा भाई मिल गया, तो वो तो खुश हो गया, बराबर। रोज़ सुबह जगदीश बाबू जैसे ही उस कैफ़े में आते तो वो मदन दूर से ही चिल्लाता, दाज्यू जय हिंद। कैसे हम लोग गुड मॉर्निंग कहते हैं भाई वहाँ पे, दाज्यू जय हिंद। हम्म, फिर कहता दाज्यू आज तो बहुत ठंड है यार। फिर कहता दाज्यू भाई यहाँ पे भी बर्फ़ गिरेगी, दूसरे पहाड़ों में बर्फ़ गिरी है, यहाँ पे भी गिरेगी। तो कभी पूछता कि दाजू आपने है ना कल खाना बहुत कम खाया था, कि अब से बरोबर खाना। देखा कि ये, ये खाने की बात तक पहुँच गई, ये कौन केयर करता है? तो एक भाई ही दूसरे भाई की केयर करता है ना। तो यहाँ मदन वो जगदीश बाबू की पूरी केयर करता। जगदीश बाबू जैसे ही वहाँ पर आते उसे सब हालचाल पूछता, हर तरह की बातें करता, और साथ में दूसरे टेबल पर बैठे हुए जो दूसरे कस्टमर थे उनका भी ध्यान रखता। भाई वो इस जगदीश बाबू से बात करता, दाजू दाजू कहकर बात करता, तो कभी तभी दूसरे टेबल से आवाज़ आ जाती कि भाई चलो बॉय यहाँ पे आओ। अब दूसरे जो कस्टमर थे वो थोड़ी इसे इसके नाम से बुलाते, वेटर को कैसे बुलाते कि ओ बॉय यहाँ पे आओ। तो दूसरा कोई पर्सन जैसे ही ओ बॉय कह के बुलाता तो ये मदन दौड़ता हुआ वहाँ पे पहुँच जाता, उसका काम पूरा करके फिर से जो है वो जगदीश बाबू के पास आ जाता कि दाजू कोई चीज़ चाहिए, दाजू पानी लाऊं, दाजू और कुछ चाहिए। फिर वो जगदीश बाबू कुछ भी कहता ना कि हाँ दाजू लाया जा दाजू, कि बस अभी लाया दाजू। कैसे वो उतावला होता है ना कि नहीं बड़े भाई की सेवा करनी है, तो वैसे उतावल एकदम पूरे जोश के साथ जो है वो उसे जगदीश बाबू के साथ रहता था, बरोबर कि नहीं। उसने पूरे मन से जगदीश बाबू को अपना बड़ा भाई मान लिया था, क्योंकि उसका असली बड़ा भाई या असली परिवार तो दूर कोई गांव में था। अब यहाँ पर वो बेचारा अकेला जॉब कर रहा था, तब उस वक्त जगदीश बाबू ही उसके लिए सब कुछ थे ना। सही बात है ना ये। लेकिन अब दूसरी तरफ जगदीश बाबू की अगर बात करें ना, तब जगदीश बाबू भी रेगुलर काम में लग चुके थे, उनका कामकाज जो है वो चल पड़ा था। तो पहले दिन पे वो यहाँ पे आए थे तब अकेले थे, अब तो जगदीश बाबू का काम चल पड़ा, तो अब तो अब तो पूरी सिटी में सब लोग उसे पहचानने लगे ना, बरोबर ना। उस मदन को भले ही कोई ना पहचानता हो कि भाई मदन भले एक छोटे से कैफ़े में काम करता है, लेकिन जगदीश बाबू वो तो जहाँ पर काम करते थे तो आसपास के सभी लोग अब उसे पहचानने लगे। अब तो ये अपना शहर लगने लगा, हर कोई जो है वो उसे पहचानता था। तो इसलिए अब जगदीश बाबू को जगदीश बाबू को थोड़ा सा क्या, क्या कहते हैं हम लोग अपनी भाषा में कहते हैं ना कि थोड़ा सा घमंड आ चुका था।
कि अब जगदीश बाबू के पास पहले दिन पे कोई भी दोस्त नहीं था, कोई भी बात करने वाला नहीं था, तो उसने किससे बातचीत की? इस मदन से बातचीत की, इस छोटे लड़के से बातचीत की। अब जगदीश बाबू के बड़े-बड़े दोस्त बन गए, अपनी उम्र के सब दोस्त उसके बन गए, अब सब जो है वो उसे पहचानने लगे। तो अब ये जगदीश बाबू मदन से बात करने वाला था नहीं ना, वो छोटा बच्चा मदन था जिसके मन में तो वो बड़ा भाई बस चुका था। मदन नहीं भूला जगदीश बाबू को, लेकिन जगदीश बाबू वो इस मदन को भूल चुका था। अब जगदीश बाबू उस कैफ़े में जाता ना, वहाँ पर चाय पीने के लिए, तो ये मदन तो हाँ दाज्यू हाँ दाज्यू हाँ दाज्यू कह के आसपास घूमता रहता। तो अब जगदीश बाबू को उसका दाज्यू दाज्यू कहना वो पसंद नहीं आ रहा था, है कि नहीं? अब उसे पसंद नहीं आ रहा था। हमारे मन में भी कभी ऐसा होता है, कोई अनजाना इंसान ओ बड़े भाई बड़े भाई बड़े भाई ऐसा बार बार बोले तो अरे उसकी फीलिंग तो समझो, वो सच में आपको आपका बड़ा भाई मान रहा है, बराबर ना, आपको अपना बड़ा भाई मान रहा है सच में। लेकिन जगदीश बाबू को ये बात अच्छी नहीं लग रही थी। तो एक दिन वही हुआ कि जगदीश बाबू वहाँ पे गए थे, मदन वही रोज़ की तरह पूरे जोश में था, हाँ दाजू कुछ चाहिए दाजू, हाँ दाजू ये लाया दाजू। वो मदन तो पूरे जोश में अपने बड़े भाई की सेवा कर रहा था ना, बेचारा आठ दस साल का लड़का है यार, उसे और क्या चाहिए, वो तो अपने बड़े भाई की सेवा करना चाह रहा था। तो जगदीश बाबू ने उसे बुलाया कि मदन इधर आओ। हाँ आया दाजू, अभी आया। मदन तो एकदम जोश में आ गया, क्या आया दाजू बोलो। तो अब ये क्या कह सकते हैं कि जैसे फिर से अब ये दाजू सुनकर अब उस जगदीश बाबू को गुस्सा आ रहा था, उसके मन का कहते हैं ना घमंड बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था। लेकिन मदन वो तो बेचारा मासूम छोटा लड़का, वो तो आकर सीधा ही टेबल पे आकर बोला, हाँ दाजू बोलो ना क्या चाहिए, चाय लाऊं दाजू, और कुछ चाहिए? तो उस मदन ने जब ऐसे जैसे ये कहा तो जगदीश बाबू ने जोर से चिल्ला के कहा कि क्या ये पूरा दिन दाजू दाजू चिल्लाते रहते हो, और कुछ काम नहीं है? भाई किसी की प्रेस्टीज का ध्यान भी तो रखो, तुम सबके सामने दाजू दाजू बोलते रहते हो। जगदीश बाबू ने जोर से चिल्ला के कह दिया कि दाजू दाजू बोलना बंद करो, भाई किसी की प्रेस्टीज का तो ध्यान रखो, प्रेस्टीज मतलब किसी की इज्जत का तो ध्यान रखो, भाई सबके सामने जो है वो दाजू दाजू बोल रहे हो। और जगदीश बाबू ने इतने गुस्से में कहा, इतने गुस्से में कहा कि वो मदन बेचारा घबरा गया। वो बेचारा आठ दस साल का लड़का घबरा गया। उस मदन को तो शायद प्रेस्टीज का मतलब भी नहीं पता होगा कि प्रेस्टीज का ध्यान तो रखो, प्रेस्टीज क्या कहते हैं, वो तो उसे मतलब भी नहीं पता होगा मदन को। लेकिन, लेकिन उस चेहरे का जो एक्सप्रेशन था ना, जगदीश बाबू का गुस्सा था ना, वो गुस्सा मदन ज़रूर समझ गया, ठीक है ना। मदन जो है वो सब कुछ समझ गया।
मदन उस जगदीश बाबू के ऐसे बिहेवियर से मदन को बहुत बुरा लगा। सही बात है ना, किसको बुरा नहीं लगे, वो तो बेचारा छोटा बच्चा है, ठीक है ना। जगदीश बाबू ने इतना गुस्सा दिखाया ना, ये मदन को बहुत बुरा लगा, उसके मन पे बहुत बड़ा इसका असर हुआ। उसने कुछ भी जवाब नहीं दिया, चुपचाप मदन वहाँ से जो है वो निकल गया और अपने मालिक, अपना जो मैनेजर था, उसे कहा कि भाई मुझे सर दर्द हो रहा है, और वहाँ से जॉब छोड़ के ही चला गया। नौकरी ही उस दिन छोड़ के वो चला गया, बराबर, दुकान छोड़ के ही चला गया। क्यों नहीं जाएगा? जगदीश बाबू जैसे वो अपना बड़ा भाई मान चुका था, उसने ही उसे जो है वो इतनी ज़ोर से ये डांट दिया कि आज के बाद मुझे बड़ा भाई मत बुलाना, आज के बाद मुझे दाज्यू दाज्यू मत बुलाना। तो बेचारे के मन पे क्या हो जाए यार, एक तो वो बेचारा अकेला, उसकी, उसका परिवार दूर कहीं पहाड़ों पे रहता हो, वो बेचारा अकेला था वहाँ पर, और वहाँ पर उस अकेलेपन में उसने जैसे तैसे तो किसी को अपना बड़ा भाई माना था, और उसने भी उसे यही कह दिया कि आज के बाद मुझे दाज्यू मत बुलाना। तो बेचारा पूरा टूट चुका था। पूरे जीवन में उसे पहली बार ऐसा लगा होगा कि भाई क्या कह सकते हैं कि किसी ने उसे इतनी ज़ोर से जो है, कहते हैं किसी ने थप्पड़ मार दी हो किसी ने, वैसा उसे फील हो रहा था। बहुत बुरा लगा। आज उसे जो है वो अपने गांव, अपना परिवार बहुत याद आ रहा था। इतने सालों में शायद उसे अपना परिवार याद नहीं आता होगा कि वो चुपचाप काम करता था, हंसी खुशी, इतने जोश के साथ एक टेबल से दूसरे टेबल वो दौड़ता रहता था। लेकिन आज, आज उसका पूरा जोश चला गया, क्योंकि किसी अपने ने ही उसे इतना बुरा बोल दिया। आज उसे अपना असली परिवार याद आ रहा था, अपनी ईजा, अपनी माँ याद आ रही थी, अपना बाबा, अपनी दीदी, अपनी भूली छोटी बहन, ये सब याद आ रहे थे, बराबर। तो क्या करे वो बेचारा, अपनी कोठरी में चला गया, छोटी सी कोठरी में चला गया और वहाँ पर ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। अब रोने के अलावा और उसके पास था क्या? लेकिन रोते रोते सडनली वो शांत हो गया, सडनली चुप हो गया एकदम। अब उसके आंखों में एक अजीब सी चमक थी, एक अजीब सा जो है वो रोशनी थी उसकी आंखों में, कि जैसे उसने कुछ डिसाइड कर लिया हो, बराबर ना, उसने कुछ डिसाइड कर लिया हो। जैसे वैसे भी जनरली क्या होता है पता है, कभी मन पे कोई चोट लगे ना, कोई हमारे साथ कुछ बुरा करे तो पहले बहुत रोना आता है, लेकिन उसके बाद हम लोग मन ही मन कुछ डिसाइड कर लेते हैं, अब नहीं, अब ऐसा दूसरी बार नहीं होगा, करते हैं ना मन ही मन डिसाइड। ऐसे छोटा ये दस साल का लड़का, उसने भी जैसे मन ही मन डिसाइड कर लिया कुछ। क्या डिसाइड किया होगा उसने, आप ही सोचो क्या डिसाइड करेगा कि आज के बाद उस जगदीश बाबू से कभी बात नहीं करने वाला वो। सही बात है ना कि भले कोई भी हो, नहीं करनी बात मुझे।
उसने मन ही मन डिसाइड किया और ऑन द स्पॉट जो है वो फिर से अपने काम पे आ गया, फिर से अपने काम पे आ गया, वही कैफ़े पे आ गया और काम करने लगा। सोचो एक ऐसा कोई कोई बड़ा इंसान भी अगर जो है वो कोई उसे किस कोई एक दूसरे को कुछ बोल दे ना तो वो सहन नहीं होता। आप तो बड़े हो, ठीक है ना, आप लोग तो बड़े हो, आपको भी अगर कोई कुछ बोल दे तो सहन नहीं होता है, मन में जो है वो बहुत बुरा लगता है। तो आप सोचो छोटे से दस साल के बच्चे को अगर किसी ने बोल दिया तो उसे कितना बुरा लगता होगा। और हम लोगों को कभी कोई बोल जाता है ना तो उसे ठीक करने में, अपने मन को मनाने में हमें बहुत टाइम निकल जाता है। तो सोचो उस दस साल के बच्चे ने अपने मन को कैसे मनाया होगा। वो मदन फिर से जो है वो अपने काम में आ गया। दूसरे दिन कैफ़े में जगदीश बाबू वहाँ पे आए, वो तो रोज़ की तरह वहाँ आते थे, वो वही आए। लेकिन आज जगदीश बाबू के साथ उसका कोई दोस्त भी था, उसका कोई दोस्त हेमंत, कि ना सडनली मुलाकात हो गई ऐसे शहर में। तो आज जगदीश बाबू अकेले नहीं, उसका दोस्त हेमंत भी था। अब वहाँ पर क्या कह सकते हैं, जगदीश बाबू रोज़ की तरह अपनी टेबल पर बैठे, और रोज़ क्या होता था पता है, जैसे ही वो टेबल पर बैठता ना तो वो मदन दौड़ता हुआ आ जाता, हाँ दाजू बोलो कुछ चाहिए दाजू, हाँ लाया दाजू, जय हिंद दाजू, है कि नहीं। जगदीश बाबू जैसे ही टेबल पर आते थे कि वो मदन दाजू दाजू कहता हुआ आ जाता था। आज आएगा? <laughs> आज नहीं आने वाला था वो मदन, बरोबर। जगदीश बाबू जैसे ही उस टेबल पे बैठे तो वहाँ पर उसने आसपास देखा, मदन सामने आया ही नहीं। उसने दूर देखा मदन अपना काम कर रहा है दूसरी टेबल पर। उसने मदन को बुलाया, लेकिन लेकिन मदन ने जैसे ध्यान ही नहीं दिया, सुना ही नहीं, अनसुना कर दिया। जो रोज़ जो है वो उसके सामने दाजू दाजू कहते हुए जाता था, आज जगदीश बाबू ने सामने से बुलाया तो भी पहली बार पे नहीं आया। दूसरी बार फिर से बुलाया जगदीश बाबू ने तो मदन आया। तो मदन आया। क्यों आया पता है? क्योंकि भाई ये तो है तो एक कस्टमर ना, अब वो बड़ा भाई नहीं था, अब ये कौन था पता है? जगदीश बाबू सिर्फ एक कस्टमर था, जो भाई मदन रोज़ हैंडल करता था सभी कस्टमर को, आज वो भी हैंडल करेगा। लेकिन मदन जगदीश बाबू के पास आया ना तो आज उसके चेहरे पर मुस्कान नहीं थी। उस जगदीश बाबू ने जैसे उस छोटे से दस साल के लड़के की मुस्कान ही छीन ली, उसे इस तरह से बोलकर उसने मुस्कान ही छीन ली। वो मदन आया तो सही जगदीश बाबू के पास, लेकिन रोज़ जैसे बोलता था ना, क्या लाऊं दाजू, बोलो दाजू, जो वो जोश होता था ना, कुछ भी नहीं। मदन चुपचाप आकर वहाँ पे खड़ा रह गया, बिना मुस्कान किए वहाँ पे खड़ा रह गया। किस इंतज़ार में कि जगदीश बाबू खुद ही बोलेंगे क्या ऑर्डर देना है, बराबर। तो फिर जगदीश बाबू ने खुद ही सामने से कहा कि दो चाय और दो ऑमलेट लेके आओ। तो जनरली जब ऑर्डर मिलता था तो भी मदन क्या बोलता था जोश में, हाँ दाजू अभी लाया दाजू। आज कुछ भी नहीं। वो तो क्या बोल के गया पता है, लाया साहब।
ये कह के मदन चला गया। आज दाज्यू नहीं, उसने क्या कहा जगदीश बाबू को, हाँ लाया साहब, ये कह के वो चला दे। जैसे वो जगदीश बाबू को पहचानता ही ना हो तो। इमेजिन करो दस साल के लड़के के मन में कितना मन को मजबूत करके जो रोज़ जिसको दाजू दाजू बोलता था आज उसको साहेब बोलना पड़ रहा है, तो उसके मन पे क्या गुजरती होगी एक छोटे से बच्चे के मन पे। अब इस जगदीश बाबू के साथ जो उसका दोस्त था ना हेमंत, उस हेमंत ने इसको देखा। अरे वो मदन था ही इतना अट्रैक्टिव, छोटा सा बच्चा, चेहरे पे इतनी अच्छी जो है वो रौनक थी, इतने अच्छे बाल, इतनी अच्छी आंखें, किसी को भी पसंद आ जाए यार। तो उस जगदीश बाबू का जो दोस्त था हेमंत, उस हेमंत ने जो है वो इसको देख को कहा कि भैया मदन जो है वो शायद कोई पहाड़ का लड़का होगा। और जगदीश बाबू ने इसका कोई जवाब नहीं, हाँ कह के उसने बात ही पलट दी। अब वो जगदीश बाबू खुद उस हेमंत को अपने दोस्त को क्या कहता कि हाँ भाई इसने मुझे अपना बड़ा भाई बना दिया था, लेकिन मैंने इसे मना कर दिया कि भाई मुझे बड़ा भाई कह के मत बुलाना। ऐसा जगदीश बाबू अपने दोस्त हेमंत को कहेगा? बिल्कुल भी नहीं। उसने तो बात ही बदल दी। थोड़ी देर बाद मदन उसका ऑर्डर लेके चाय और ऑमलेट लेके वहाँ पर आ गया। तो हेमंत ने हेमंत ने जो है उस जगदीश बाबू के साथ जो दोस्त आया था वो तो आज नया था ना, उस हेमंत ने उस मदन से पूछा कि भाई तुम्हारा नाम क्या है। जगदीश बाबू के दोस्त हेमंत ने जैसे ये सवाल पूछा ना तो कुछ पल के लिए तो वहाँ पर एकदम सन्नाटा छा गया, खासकर जगदीश बाबू और मदन के मन में। मदन को जो है वो सडनली याद आने लगा कि भाई जगदीश बाबू भी जब पहली बार आए थे ना तो यही बात था, यहीं से ही शुरुआत हुई थी कि सबसे पहले नाम पूछना, उसके बाद उसके बाद मदन ने उसको अपना बड़ा भाई दाज्यू मान लिया था। और आखिरी में क्या हुआ, आखिरी में जगदीश बाबू ने चिल्ला के कह दिया कि भाई कृषि किसी का प्रेस्टीज का ध्यान रहता है कि नहीं रहता, ठीक है। तो वो नाम पूछना, वो भाई बनाना, वो डांट खाना, तो ये बात ये बात उस मदन के मन में घूमने लगी। और जब हेमंत ने ये सवाल पूछा ना तो उसके मन में यही घूम रहा था कि मैं इसको क्या बोलूं, क्या जवाब दूं इसे। उसने क्या कह सकते हैं, इतनी देर वो मदन सोच रहा था तो हेमंत ने फिर से पूछा कि भाई तुम्हारा नाम क्या है वो तो बताओ। तो उस मदन ने अपना असली नाम नहीं बताया, सिर्फ यह कह दिया कि सब लोग मुझे बॉय कहते हैं। मदन ने क्या कहा कि सब लोग मुझे बॉय कह के बुलाते हैं साहब, और ये कह के वो चुपचाप चला गया। अपना नाम तक उसने नहीं बताया। आप सोचो उस दस साल के लड़के ने अपने मन को कितना मजबूत कर दिया होगा कि उसने अपना नाम भी नहीं बताया, सीधा यही कह दिया कि सब लोग मुझे बॉय कहते हैं, और ये कह के सीधा चला गया वो वहाँ से। और कहते हैं ना उसकी आंखों में एकदम जो है वो गुस्सा, और सामने जगदीश बाबू, तो उसकी आंखों में शर्म थी। अब जगदीश बाबू को शायद फील हो रहा था ना कि भाई उसने जो है वो इतनी बड़ी गलती कर दी। छोटा सा बच्चा क्या कह रहा था यार, बड़ा भाई तो कह रहा था, और क्या कह रहा था, उसने और कुछ मांगा थोड़ी था। उस बच्चे ने कुछ मांगा क्या उससे? नहीं ना, उसे तो अपना बड़ा भाई तो मान रहा था, और कुछ थोड़ी मान रहा था।
फिर भी जो है वो उसके साथ ऐसे करना कितनी गलत बात थी ये, है कि नहीं? तो इसीलिए वो मदन, उसके चेहरे पे भले ही गुस्सा था, दुख था, लेकिन उस जगदीश बाबू के चेहरे पर उसकी आंखों में शर्म थी कि उसने मदन के साथ बहुत गलत किया है। लेकिन अब क्या, अब अब तो बहुत टाइम गुजर चुका था, अब लेट हो चुका था, अब पछताने का, अब जो है वो ठीक चीज़ें सही करने का कोई मतलब नहीं था। अब अगर जगदीश बाबू फिर से मदन के पास जाता और उसे ये कहता कि नहीं भाई सॉरी मुझसे गलती हो गई, तो क्या वो छोटा बच्चा अब मानने वाला था? नहीं। पता है ये छोटे बच्चों के मन में तो ये कि नहीं उसने ऐसा बोल दिया ना तो वो तो फिर कभी नहीं मानने वाला था, है कि नहीं? तो ये स्टोरी तो यहाँ कंप्लीट हुई, लेकिन हमें यही बताते हैं, पता है जो छोटे बच्चे होते हैं ना, छोटे बच्चों का मन यही होता है, उनको प्यार के अलावा और कुछ भी नहीं चाहिए। उन्हें कोई चीज़ें, कोई पैसे, कोई जो है वो दूसरी लालच उनके मन में नहीं होती। छोटे बच्चों के साथ बस प्यार से कोई भी बात कर लेना, वो छोटे बच्चे उन्हें अप, अपना मानने लगते हैं। और ध्यान दिया करो, अब बड़े लोगों का दिल तोड़ दो वो एक बार चलेगा, लेकिन छोटे बच्चों का दिल कभी मत तोड़ा करो यार, क्योंकि छोटे बच्चों के अगर आप कुछ गुस्से में या कुछ भी बोल देते हो ना, तो उनके मन पे बहुत बड़ा असर पड़ जाता है उसका, जो असर ज़िंदगी भर रह जाता है उनके मन पे, बराबर। तो ये चीज़ ध्यान रखो, कौन से बच के बच्चे की क्या मजबूरी है। यहाँ बेचारा ये मदन अपने परिवार से अलग यहाँ पे जॉब कर रहा था, दस साल का लड़का अगर नौकरी कर रहा है यहाँ कैफ़े में, तो उसकी कितनी बड़ी मजबूरी होगी। तो उस मजबूरी में उसका साथ देने की बजाय अगर उसको डांट दें, उसको चिल्ला दें, तो उसके मन पे कितना बुरा असर पड़ेगा, है कि नहीं? तो आप लोग भी ध्यान रखो, आसपास कोई ऐसा हो ना, कोई छोटा बच्चा हो, कहीं पर भी कोई भी, तो उसके साथ प्यार से बात करो, है कि नहीं? उन्हें कोई चिल्लाओ मत, डांटो मत। अगर प्यार से नहीं बात कर रहे हो तो बात करो ही मत, लेकिन कम से कम डांटो मत कभी किसी को, बरोबर? समझ आ रही है बात? तो चलो देखो, आज जैसा हमने ये चैप्टर कंप्लीट किया ना, इतना अच्छा हमने ये चैप्टर देखा, अब वैसे ही HINDI के दूसरे चैप्टर्स हम लोग अगले वीडियोस में देखेंगे। Okay, thank you.